Class eleventh chapter number twenty geometric progression R D Sharma exercise twenty point three का क्वेश्चन नंबर थ्री है। थ्री का फ़र्स्ट पार्ट है summation n varies from one to eleven two plus three raise to power n ठीक है? हमको इसका सम करना है। मतलब हमको इस सीरीज़ का सम मतलब अब देखो समेशन है ना तो समेशन का मतलब होता है समेशन का मतलब होता है सम, ठीक है? तो हम पहले इसको ओपन करते हैं। ये आप देखो एन कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है? एन जो है वो वन से इलेवन वेरी कर रहा है ना? तो आप एन की जगह वन रिप्लेस करो तो ये हो जाएगा two plus three raise to power one. फिर समेशन का मतलब होता है सम तो फिर प्लस और फिर एन के जगह आप टू रिप्लेस करो तो ये हो जाएगा टू प्लस थ्री की पावर टू प्लस फिर प्लस लगाया और फिर एन के जगह थ्री रिप्लेस करा। प्लस इस तरह से सो ऑन आप करते जाएँगे और लास्ट में हम कितना रिप्लेस करेंगे? इलेवन रिप्लेस करेंगे तो ये हो जाएगा टू प्लस थ्री की पावर इलेवन, ठीक है? अच्छा अब अब देखो, अब अब जो यहाँ पे थ्री की पावर थ्री होगी, अब जो थ्री वाले ना, जैसे थ्री के जो पावर्स वाले हैं उनको एक साथ लिख लो, तो हम इनको एक साथ लिख ले रहे हैं, थ्री की पावर वन प्लस थ्री की पावर टू प्लस थ्री की पावर थ्री प्लस में सो ऑन थ्री की पावर इलेवन, इनको हमने साथ में रख लिया। और ये जो टू है ये इनको साथ में रख लो, two plus two plus two plus so on plus two. अब बताओ ये कितने टूज है? अब देखो वन एक टू, पावर दो हुआ तब एक टू आया, पावर थ्री था तब एक टू आया, पावर इलेवन थे तो एक टू आया, ठीक है। आप इस चीज़ को ऑब्जर्व करो। अब देखो जब थ्री की पावर वन थे तो उसके साथ भी एक टू था, थ्री का पावर टू है उसके साथ भी एक टू है, थ्री का पावर थ्री है उसके साथ भी एक टू है, थ्री का पावर इलेवन है उसके साथ भी एक टू है, तो ये टोटल कितने टूज हो गए? इलेवन हो गए। ये कितने टाइम्स आए हैं? तो इलेवन टाइम्स आए। अच्छा हाँ, तो मैंने आपको बताया था जब मैंने सम मतलब ज्योमेट मतलब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का जब हम सम कर रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि अगर अब देखो यहाँ पे ये जो है, ये जो प्रोग्रेशन है ये जीपी में है। कैसे जीपी में है पता करा, तो आप सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, तो अब देखो टू को टू से डिवाइड करोगे वन आएगा, फिर इस वाले टू को इससे डिवाइड करोगे फिर से वन आएगा, तो ये इसलिए ये जीपी में है, ठीक है, ये जीपी में है। और मैंने आपको बताया था अगर किसी भी जीपी का जब कॉमन रेशियो वन है ना, मतलब आर अगर वन हो तो उस सीरीज का सम का फॉर्मूला क्या बनता है? एन ए बनता है। क्या बनता है? एन ए। एन होता है नंबर ऑफ टाइम्स और ए होता है वो एलिमेंट। जैसे यहाँ पे ए यहाँ पे टू हो जाएगा और टू कितनी बार आ रहा है? इलेवन, तो इसको लिख दिया इलेवन, ठीक है। अब देखो इसको चाहो ना तो आप फॉर्मूला से नहीं भी कर सकते हो, डायरेक्टली भी कर सकते हो। डायरेक्टली कैसे भैया?
आप देखो two plus two plus two plus two plus two रहे तो हम इसको निकालने के लिए क्या करते हैं, आप देखते हो कि आ, ये पाँच टू है तो पाँच फाइव इंटू टू ऐसे कर देते हैं, ठीक है। तो ये कितने टू थे, इलेवन, तो इलेवन इंटू टू टू कर दिया, खत्म हो गया, ठीक है। लेकिन इसकी सम तो हम ऐसे कर नहीं पाएंगे, तो आप ध्यान से देखो ये जीपी बन रही है। आप थ्री का स्क्वायर को मतलब सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, थ्री का स्क्वायर को हमने थ्री का पावर वन से डिवाइड करो तो ये हो जाएगा थ्री। उसी तरह से थर्ड टर्म को सेकंड टर्म से डिवाइड करो, ये हो जाएगा थ्री का पावर थ्री डिवाइड बाय थ्री का स्क्वायर, ये हो जाएगा थ्री। तो आप देख रहे हो रेशियो सेम आ रहा है, तो रेशियो सेम आएगा, रेशियो अगर सेम आ जाता है तो क्या होता है, वो जो सीक्वेंस होता है वो जीपी में हो जाता है। तो आप देख लो ये जो सीक्वेंस है वो जीपी में है, और जीपी में सम का फॉर्मूला क्या होता है, जीपी में सम का फॉर्मूला होता है A R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन, ठीक है, आर माइनस वन। तो आप देख लो यहाँ पे आर क्या है, थ्री है, हम इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं, इस वाले सीक्वेंस की। तो आर थ्री है, ए, ए होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म भी थ्री के पावर वन मतलब थ्री है, और एन, एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स, तो कितने हैं, one two three eleven, eleven number of terms है, ठीक है। तो अब बस यहाँ पे रिप्लेस करो तो ये हो जाएगा ए, ए है थ्री तो three, R raise to power N, R है थ्री तो three raise to power N, N तो इलेवन है तो three raise to power eleven minus one upon में आर माइनस वन, आर है थ्री, थ्री माइनस, ठीक है। तो two into eleven twenty two plus ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा three raise to power eleven minus one upon में थ्री माइनस वन, ये टू हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी टू प्लस, आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ये जाएगा three raise to power twelve. अब देखो इस three raise to power one है और into three raise to power eleven है, तो when bases are same powers are added, तो eleven plus one twelve minus three raise to power one into minus one, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन में टू। अब देखो इसको इधर शिफ्ट करो, इसको इधर, मतलब इसको इधर मल्टीप्लाई करो, इसको इधर करो, तो ये हो जाएगा twenty two into two forty four plus इसको इधर करोगे तो थ्री की power twelve minus three upon में टू, तो ये हो जाएगा फोर्टी वन प्लस थ्री की पावर ट्वेल्व। अब अब देखो थ्री की पावर ट्वेल्व तो सॉल्व करना इतना आसान नहीं होने वाला, तो इसलिए आप थ्री की पावर ट्वेल्व को ही थ्री की पावर ट्वेल्व ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
या फिर आप इसको सॉल्व भी कर सकते हैं, आप कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व कर लेना। तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा two six five seven four one, ठीक है। आप कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व कर लेना, ये इतना आ जाएगा। ऐसे आप यहाँ पे भी छोड़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं। तो I hope आपको ये वाला प्रॉब्लम में कोई इशू नहीं आया होगा। फिर हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, सेकेंड पार्ट है, क्वेश्चन नंबर थ्री का ये सेकेंड पार्ट है। Summation k varies from one to n two raise to power k plus three raise to power k minus one, ठीक है। तो आप इसको ओपन करो पहले, तो समेशन का मतलब होता है सम, तो आप क्या करो, एन के के जगह पहले वन रिप्लेस करो, तो ये हो जाएगा टू की पावर वन प्लस यहाँ पे वन डालोगे तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो three raise to power zero. फिर आप टू डालो प्लस उसके बाद आप टू डालो, आप तो यहाँ पे टू रिप्लेस करोगे तो टू की पावर के टू हो जाएगा प्लस थ्री की पावर क्या हो जाएगा, टू माइनस वन वन हो जाएगा, थ्री की पावर वन प्लस फिर प्लस लगाओ और फिर यहाँ पे थ्री रिप्लेस करो। अब अब आप थ्री रिप्लेस करोगे तो यहाँ पे हो जाएगा टू की पावर थ्री प्लस यहाँ हो जाएगा थ्री की power two minus one, sorry three हम रिप्लेस करें, थ्री की power two minus three minus one two, तो ये कुछ ऐसा प्लस सो ऑन प्लस। अब हम यहाँ पे ना अब आप एन रिप्लेस कर दो तो ये हो जाएगा two raise to power n plus three raise to power n minus one, कुछ इस तरह का, ठीक है। अब आप क्या करो, टू रेज टू पावर मतलब जो टू की पावर में उनको आप एक जगह लिख लो, जैसे इन इसको, इसको, इसको और इसको आप एक जगह में लिख लो, तो ये हो जाएगा two raise to power one, two raise to power two, two raise to power three, up to so on two raise to power n, ठीक है, प्लस और जो कि जो थ्री के पावर में है उनको आप एक जगह लिख लो, इनको, इनको, इनको और इनको, तो ये हो जाएगा three raise to power zero, ये हो जाएगा three raise to power one, ये हो जाएगा three raise to power two plus so on, ये हो जाएगा three raise to power n minus one. अब आप देखो anything raise to power zero उसको आप वन लिख सकते हो, तो इसको वन लिख लो, ठीक है, इसको हमने वन लिख लिया। अब आप देखो ये जो सीक्वेंस है ना ये जीपी में है और ये जो सीक्वेंस है ये जीपी में है। अगर हम यहाँ पे डायरेक्टली देखेंगे तो वो जीपी में नहीं था, इसलिए हमने ना टू वाले को साथ में रख लिया और थ्री वाले को एक साथ कर दिया, ठीक है। अब जैसे अगर आपको चेक करना है तो आप कर लो। अब देखो सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, टू का स्क्वायर डिवाइड बाय टू की पावर वन, तो ये हो जाएगा टू। फिर आप थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से करो, टू की पावर थ्री अपॉन में टू का स्क्वायर, ये हो जाएगा टू। अब देखो रेशियो सेम आ रहा है, तो रेशियो सेम आ रहा है तो ये जीपी में हो जाएगा।
उसी तरह से अगर आपको यहाँ पे भी चेक करना है तो कर लो। फर्स्ट टर्म को सेकंड टर्म से डिवाइड करो, थ्री की power one divide by one, three की पावर वन थ्री हो जाएगा। इसी तरह से थ्री थर्ड टर्म को सेकंड टर्म से करो, थ्री का स्क्वायर अपॉन में थ्री, ये भी थ्री हो जाएगा। तो देखो रेशियो सेम आ रहा है, तो ये दोनों जो सीक्वेंस है वो क्या है, जीपी में है। अब देखो और इनका सम करना है ना, बीच में प्लस है ना, तो मतलब सम करना है, तो अब अगर किसी भी कोई भी सीरीज अगर जीपी में है तो उनका सम का फॉर्मूला क्या होता है, उसका सम का फॉर्मूला होता है A R raise to power N minus one upon R minus one, ये होता है सम का फॉर्मूला, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए, ए है, अब देखो ए क्या है, ए टू है और आर है टू, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो तो are to हो जाएगा। यहाँ पे रिप्लेस कर दो। और नंबर ऑफ टर्म्स क्या है, अब देखो एन ही मतलब नंबर ऑफ टर्म्स एन ही है। अब देखो वन टू थ्री अब टू सो ऑन एन, तो इसलिए नंबर ऑफ टर्म्स तो एन ही। तो अब रिप्लेस कर दो यहाँ पर, तो ये हो जाएगा ए, ए है टू, तो two into R raise to power N, R है टू, तो ये हो जाएगा two raise to power N minus one upon में R minus one, R minus one में क्या हो जाएगा टू माइनस वन प्लस, यहाँ पे भी आप सम का फॉर्मूला लगाओ तो ए, ए है three, R raise to power N. तो हम देखो इ-, इस वाले सीक्वेंस में या फिर इस वाले सीरीज में नंबर ऑफ टर्म्स क्या है, एन जो है वो एन माइनस वन है, ठीक है, लास्ट टर्म एन माइनस वन ही है, तो इसलिए एन माइनस वन टर्म्स है। तो अब यहाँ पे एन के जगह एन माइनस वन रिप्लेस करो, तो ये हो जाएगा three raise to power N minus one. क्या कर रहा है नहीं, अब देखो ये टोटल ना एन टर्म्स ही है। अब बोले भाई ये तो एन माइनस वन था ना, एन टर्म्स कैसे हो गए। अब देखो one two three so on N minus one, तो ये टोटल हुआ एन माइनस वन, और एक टर्म ये भी तो था तो एन हो गया ना, तो ये हो जाएगा three raise to power N minus one upon में थ्री माइनस वन, ठीक है। ये हो जाएगा two into two raise to power N minus one plus ये हो जाएगा three into three raise to power N minus one which is equal to, अब अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा two into two raise to power N minus two, तो two into minus one minus two plus three into three raise to power N, three into three raise to power N और three into minus one minus three, तो ये हो जाएगा two into two raise to power N, क्या हो जाएगा when bases are same powers are added, तो ये हो जाएगा two raise to power N plus one, और फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो क्या बनेगा, When bases of same power are added तो three raise to power n plus one, तो ये हो जाएगा three raise to power n plus one minus two minus three minus five, ठीक है। तो आप देख लो ये होने वाला है सर। थर्ड पार्ट है summation n varies from two to ten four n, ठीक है। हमको इस सीरीज का सम निकालना है। तो समेशन का मतलब होता है सम, सॉरी फॉर दैट। अब क्या करो, अब एन के जगह ना, अब देखो एन जो है वो टू से टेन तक वेरी कर रहा है, ठीक है। अब एन के जगह टू रिप्लेस करो तो ये हो जाएगा फोर के पावर टू, फिर प्लस, फिर आप एन के जगह थ्री रिप्लेस करो फोर के पावर थ्री प्लस, फिर एन के जगह फोर रिप्लेस करो फोर के power four plus so on, इसी तरह से प्लस। अब लास्ट में क्या करोगे, टेन रिप्लेस कर दोगे तो हो जाएगा फोर की पावर टेन, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या बन रहा है, ये जीपी बन रही है। अगर आप ध्यान से देखो तो ये जीपी बन रही है। अगर आपको नहीं पता चल रहा है तो आप क्या करो, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करके देखो। अब जीपी कब बनती है, जब पावर जो है वो इंक्रीज कर रहा होता है कंसिक्वेंटली। ऐसा ज़रूरी नहीं कि पावर इंक्रीज करना चाहिए, लेकिन सक्सेसिवली हम ऐसा बोल सकते हैं, हाँ कंजिक्यूटिव बोल सकते हैं, बिल्कुल कंजिक्यूटिव पावर्स में है, ठीक है। तो अब देखो सेकेंड टर्म को फोर्थ टर्म से डिवाइड करके देखो तो हो जाएगा फोर की पावर थ्री अपॉन में फोर का स्क्वायर, तो इससे कैंसिल करोगे तो फोर हो जाएगा। अब थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से डिवाइड करो तो फोर की पावर फोर अपॉन में फोर का क्यूब फोर हो जाएगा, ठीक है। तो आप देख रहे हो रेशियो सेम आ रहा है, रेशियो सेम आ रहा है तो वो जो सीरीज होता है वो क्या हो जाता है, जीपी में हो जाता है। अच्छा, ये जो सीरीज है वो जीपी में है और जीपी में सम का फॉर्मूला होता है एस एन इक्वल टू, ये होता है A R raise to power n minus one upon में आर माइनस वन, ये होता है सम का फॉर्मूला। अच्छा, तो यहाँ पे ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा फर्स्ट टर्म, फर्स्ट ए होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है फोर का स्क्वायर दैट इज सिक्सटीन, ठीक है। आर, आर कैसे निकालते हैं, तो सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो तो फोर को फोर का क्यूब को फोर के स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो ये फोर ही आ जाएगा, फोर, फोर आ जाएगा, ठीक है। और एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स, तो ये टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, अब देखो टू से चालू हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है और टेन से खत्म हो रहा है। तो अब आप ऐसा मत कर लेना कि टेन माइनस टू कर लेना, ये तो एट ही आएगा, लेकिन ये टोटल जो है वो नाइन टर्म्स है, ठीक है। Two three four five six seven eight nine ten, ये टोटल नाइन टर्म्स है, ठीक है। अगर आप इन दोनों को माइनस करके ऐसे कर रहे हो तो इसमें आप लास्ट में फिर एक वन ऐड कर लेना तो ठीक हो जाएगा, ठीक है।
तो आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि ten minus two plus one, ये तब कर पाओगे जब ये कंजिक्यूटिव्स रहे, ठीक है, वरना नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इस बात का थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना है हमें चीज़ें। अब ए आर एन सब है हमारे पास, यहाँ पर रिप्लेस करो, आ जाएगा सिक्सटीन आर की पावर एन, सो आर की पावर ये दैट इज फोर की power nine minus one upon में R minus one, that is four minus one, तो ये हो जाएगा sixteen, four minus one three, और ये हो गया four raise to power nine minus one, ठीक है। तो आप देखो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, find the sum of the following series. First part है इसका five plus five five plus five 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 plus so on to N term, ठीक है। हमको क्या करना है, इस सीरीज का सम निकालना एन टर्म्स तक, ठीक है। तो अब देखो क्या करो, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करके देखो, तो ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करोगे ये इलेवन आएगा, ठीक है। थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से डिवाइड करो तो five five divided by five five, तो ये आ जाएगा वन वन वन, ठीक है, ये आ जाएगा वन वन वन, ऐसे वन वन नहीं आ पाएगा, ये आएगा वन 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 और ये आएगा वन वन, तो ये आ जाएगा वन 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 अपॉन में वन वन। तो आप देख रहे हो रेशियो तो सेम नहीं आ रहा है, तो ये जो सीक्वेंस है ये जीपी में नहीं है, ये जो सीरीज है ये जीपी में नहीं है। अच्छा हम चेक करते हैं क्या एपी में है, तो सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करो तो fifty five minus five fifty, इस थर्ड टर्म को सेकेंड से करो fifty five hundred fifty five minus fifty five, ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड। तो आप देखो डिफरेंस भी सेम नहीं आ रहा है भैया, डिफरेंस भी सेम नहीं आ रहा है, तो ये एपी में भी नहीं है। अब देखो भैया ये जो सीरीज है ना वो ना तो जीपी में है और ना तो एपी में है, और आपको इनका सम निकालना है। अब तो बहुत, अब तो दिक्कत हो गई ना, क्योंकि हमने दो ही चीज़ पढ़ी थी, हमने हमारे पास दो ही फॉर्मूले थे सम के, एक वो वाले सीक्वेंस के, वो वाले सीरीज के जो कि एपी में है, और वो वाले सीरीज को में के जो जीपी में है, लेकिन ना तो ये एपी में है ना तो जीपी में है। तब क्या करेंगे सोचो आप। तो हम क्या करेंगे ना कि इसको जीपी में, ये जो सीक्वेंस है ये जीपी में कन्वर्टिबल है, तो ये सब एक, एक स्पेशल टाइप का होता है, लेकिन यहाँ पे एक्सरसाइज में दे दिया तो मैं क्या ही करूँ। तो ये जो होता है ना, ऐसा समझ लो कि ये टाइप फर्स्ट होता है कन्वर्टिव, मतलब वो सीक्वेंस जो कि कन्वर्टिबल है जीपी में।
सीक्वेंस कन्वर्टिबल टू जीपी, ठीक है, वो वाला सीक्वेंस है ये। तो हम इसको जीपी में कन्वर्ट करेंगे, कैसे करेंगे? अब देखो जब भी आपको ऐसा सीक्वेंस नजर आए, मतलब जिसमें टर्म्स सेम हो, जैसे फाइव फिर नेक्स्ट वाला टर्म हो फाइव फाइव, फिर उसके नेक्स्ट वाले टर्म में एक फाइव इंक्रीज कर जाए, जब भी आप इस सीरीज को पहचान लो, यहाँ पे फाइव हो, नाइन हो, सेवन हो, एट हो, इलेवन हो, नो मैटर, कोई मैटर नहीं करता है। आप इस सीक्वेंस को अच्छे से पहचान लो, इस सीरीज को। ये सीरीज जब भी आएगा तो आपको इस मेथड से चलना है। क्या करना है कि आपको सारे में से फाइव कॉमन कर लेना है, मतलब फाइव कॉमन कर लो, तो ये हो जाएगा वन प्लस इलेवन, ये हो जाएगा plus one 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 plus up to so on enter. आपको क्या करना है कि जो भी रहे, जैसे यहाँ पे फाइव है तो फाइव कॉमन कर लिया। अभी आप इसके बाद सेकेंड थर्ड पार्ट है, वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा ऐसे एकदम सिमिलर क्वेश्चन, तो उससे क्लियर होगा धीरे धीरे। तो आप क्या करो, जो भी नंबर था उसको कॉमन कर लो, जैसे फाइव है फाइव फाइव फाइव, तो इसको कॉमन कर लिया और नाइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो। क्या करो, नाइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, ठीक है। क्या करना है, नाइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लेना है, ठीक है। फाइव अपॉन नाइन, इस नाइन को अंदर से मल्टीप्लाई करो, nine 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 and up to so on to end, ठीक है। इस वाले सीरीज में कन्वर्ट कर लेना है। अब देखो आपको ना जब भी ऐसा सीरीज नजर आए तो आप यहाँ से डायरेक्टली यहाँ पहुँच जाओ। अगर यहाँ पे पहुँच गए ना तो काम खत्म। और कैसे पहुँचेंगे, तो जो कि कॉमन उसको कॉमन कर लेंगे और नाइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करके यहाँ पे पहुँच जाएंगे। इसके बाद तो खत्म, इसके बाद तो क्या ही है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ऐसे मैं यहाँ पे करा रहा हूँ इसलिए इस पूरे को बता रहा हूँ, वरना अगर हम टाइप करके बताते हैं ना तो बेहतर, बहुत बेहतरीन हो जाता है। इसके बाद हम डायरेक्टली वो फॉर्मूला यूज़ कर पाते। फिलहाल अब देखो ना-, नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, टेन माइनस वन लिख सकते हैं, नाइन को टेन माइनस वन लिख सकते हैं। अच्छा, टेन को नाइन्टी नाइन को क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड माइनस वन लिख सकते हैं। उसी तरह से नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन को थाउजेंड माइनस वन लिख सकते हैं। अब इसको सब्ट्रैक्ट करो, देखो यही बनेगा, इसको सॉल्व करो यही बनेगा, इसको सॉल्व करो यही बनेगा, up to so on to end, ठीक है। अब आप क्या करो, फाइव अपॉन नाइन इस टेन हंड्रेड, मतलब ये इन सारे को साथ में रख लो, तो ये हो जाएगा टेन प्लस हंड्रेड प्लस थाउजेंड और अप टू कहाँ तक, सो ऑन एन टर्म्स तक। आप देखो टर्म्स बटे नहीं है, आप देखो ये जो एक ही टर्म है ना, ये इसको हम एक ही टर्म काउंट कर रहे हैं ना इस पूरे पूरे को, तो इसलिए एन टर्म, और इस माइनस वन भी कितने टर्म्स हो जाएगा, तो plus minus one minus one plus minus one अप टू सो ऑन, ये भी कितने टर्म्स होंगे, एन टर्म्स ही होने वाले हैं। अच्छा अब आप देखो ये जो सीक्वेंस है ना, ये मतलब ये जो सीरीज है वो जीपी में है। भैया ये सीरीज जीपी में कैसे हो गया, आप चेक कर लो ना। सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, इन दोनों को डिवाइड करो, इसको इससे डिवाइड करो तो hundred divided by ten, ten आएगा। थ-, इन इसको इससे डिवाइड करो तो थाउजेंड डिवाइडेड बाई हंड्रेड, देखो टेन आ गया। तो आप देख रहे हो रेशियो सेम आ रहा है, रेशियो सेम आ रहा है तो वो जो सीक्वेंस होगा वो जीपी में हो जाएगा। तो ये इसलिए ये जो सीक्वेंस है ये जीपी में है। अब आप देखो ये वाला जो सीक्वेंस है जीपी में है, तो आप जीपी का सम का फॉर्मूला लगा दो, ये होता है सम का formula, A into R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन। तो अब देखो यहाँ इस वाले केस के लिए ए क्या है, ए होता है first term, first term ten है, आर क्या है, आर सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, हंड्रेड को टेन से डिवाइड करोगे तो ये टेन ही आ जाएगा, तो आर टेन हो गया, और एन होता है नंबर ऑफ टर्म, तो नंबर ऑफ टर्म्स तो एन है, ठीक है। अब बस यहाँ पे रिप्लेस करो तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन नाइन, ए, ए है टेन, तो ten R raise to power N minus one, तो आर है, ए क्या था, हाँ ए तो टेन ही था, आर भी टेन है, तो ten raise to power N minus one upon में R minus one, that is ten minus one plus, अब देखो मैंने आपको बताया था अगर ऐसा कहीं पे सीक्वेंस नजर आए सेम सेम वाले का, मतलब देखो हर जगह क्या है minus one minus one minus one minus one, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये कितने टाइम्स आ रहा है एन, और इनटू में जो एलिमेंट है दैट इज माइनस वन, कुछ ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ को आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जैसे अगर हमारे पास ऐसा रहे minus one minus one minus one minus one minus one, तो ये कितने माइनस वन है, अब देखो ये पाँच है तो पाँच और इनटू में क्या है माइनस वन, तो इसको माइनस फाइव। अब देखो ना सॉल्व करोगे तो यही बनेगा, ठीक है। या फिर मैंने आपको जब सम का फॉर्मूला पढ़ा रहा, बता रहा था तो उस वक्त बताया था मैंने, ठीक है, कि क्या हो जाता है अगर, अगर रेशियो वन हो जाए तो सम जो होता है वो एन ए हो जाता है, जहाँ पे एन होता है नंबर ऑफ टाइम्स और इन टू में ए दैट इज एलिमेंट, मतलब वो नंबर तो हो जाएगा। और तो बस आपको सॉल्व करना है तो कर लो, या फिर यहाँ पे भी आप छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो टेन माइनस वन नाइन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टेन अपॉन में nine, ten raise to power N minus one और minus one into N minus N, ठीक है। और सॉल्व करना चाहते हो तो और कर लो। इसके बाद मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ। अब आप एलसीएम ले लो, फाइव अपॉन नाइन ये हो जाएगा टेन रेस टू पावर, आप टेन को अंदर मल्टीप्लाई करो तो टेन इंटू एन, ये हो जाएगा ten raise to power n plus one. When bases are same power added, यहाँ पे पावर वन है तो एन प्लस वन, और इस टेन को माइनस वन के साथ तो ये हो जाएगा माइनस टेन और नाइन इंटू माइनस एन तो माइनस नाइन एन और अपॉन में नाइन, तो इस नाइन को इससे मल्टीप्लाई करो तो फाइव अपॉन में एटी वन, ये हो जाएगा ten raise to power n plus one minus nine n minus ten, ठीक है। तो ये हो जाएगा। तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेकेंड पार्ट है seven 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 plus seven seven plus seven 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 up to so on n terms, ठीक है। आपको इस सीरीज का सम निकालना है एन टर्म्स, ठीक है। तो आप देखो जैसे हमने अभी करा ना वैसे ही करना है एज इट इज। तो आप पहले इसको एस एन ले लो, S n equal to which is equal to seven plus seven seven plus seven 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 up to so on to n term, ठीक है। तो आप देखो मैंने आपको क्या बताया था, अगर हमको कभी भी ऐसा सीरीज नजर आए तो इस केस में हमें क्या करना है कि इसको कन्वर्ट करना है ऐसे वाले सीरीज में, nine plus nine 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 plus nine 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 plus up to so on, ऐसा, ठीक है। तो कैसे करते हैं, क्योंकि आप चेक कर सकते हो, मैंने आपको फर्स्ट वाले पार्ट में पूरे अच्छे से कराया कि आप इसको चेक कर सकते हो, आप रेशियो निकालो सेम नहीं आने वाला, मतलब ये जो सीक्वेंस है वो जीपी में नहीं होगा, डिफरेंस निकालो वो भी सेम नहीं आएगा, तो ये सीक्वेंस एपी में भी नहीं हो पाएगा। तब हम क्या करेंगे, तो इसलिए हम इसको कन्वर्ट करते हैं जीपी में। तो आप इन सारे में से सेवन कॉमन कर लो तो ये सेवन कॉमन हो जाएगा, इसको क्या हो गया सेवन कॉमन करोगे तो यहाँ पे वन, ये बनेगा वन वन, ये बन जाएगा one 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 up to so on enter, ठीक है। अब आप क्या करो, नाइन से डिवाइड कर दो और नाइन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। One plus one plus one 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 up to so on to enter, ठीक है। अब आप क्या करो, इस नाइन को अंदर शिफ्ट करो, मतलब नाइन को अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा nine plus nine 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 plus nine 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 to so on to enter, ठीक है।
अब बस ध्यान से आराम से देखते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप देखो हम नाइन को लिख सकते हैं ना, नाइन को हम लिख सकते हैं ना टेन माइनस वन, इसी तरह से नाइन्टी नाइन को हम लिख सकते हैं ना hundred minus one, nine hundred ninety nine को लिख सकते हैं ना thousand minus one, up to so on n terms, ठीक है। अब आप क्या करो, टेन वालों को मतलब इन सारे को साथ में रख लो, seven upon nine, ten plus hundred plus thousand plus so on n terms. अब आप देखो टर्म्स कम नहीं होंगे, क्यों नहीं कम होंगे भैया? अब देखो ये टोटल कितने टर्म्स है, एन टर्म्स है, तो क्या हमने इनको ऐसा थोड़ी करा है कि इसको, अब देखो अभी भी इसके जगह हमने ये लिखा, इसके जगह ये लिखा, इसके जगह ये लिखा, तो कोई फर्क नहीं पड़ा है, तो ये टोटल एन टर्म्स ही रहने वाले हैं। मतलब हमने क्या करा है, हमने ना एन टर्म्स था ना उसी को दो टर्म में, मतलब एक टर्म को हमने दो में ब्रेक करा है, एक टर्म को दो में ब्रेक करा है, इसलिए कोई नंबर ऑफ टर्म्स में कोई चेंज नहीं आने वाला। अब खुद भी देख सकते हो कि वन टू थ्री, यहाँ पे एन टर्म्स वाले को ऐसा ब्रेक करके लिखा होता हमने, तो टोटल एन टर्म्स ही रहते, इसलिए एन ही आ गए, प्लस में सो प्लस, और ये माइनस वन भी एन ही होने वाला है, क्योंकि देख लो आप minus one minus one minus one और माइनस वन, एन के लिए भी हम लिखेंगे ना माइनस वन, तो एन माइनस वन भी एन टाइम्स ही आने वाले हैं, एन टाइम, ठीक है। तो ये टोटल कितने टाइम्स हो गए, एन टाइम्स। अच्छा सेवन अपॉन नाइन, अब मैंने बोला ना, अब देखो इसके बाद आप सीधे सीधे देखो, अब यही वाला सीरीज तो बन गया। अब देखो थर्ड पार्ट वाला हर बार यही बनेगा, जब भी आप ऐसा करोगे यही बनाना है आपको हर बार, ठीक है। तो हम इसका डायरेक्टली फॉर्मूला भी याद रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखो ये जो सीक्वेंस होता है, ये जो सीरीज होता है, ये, ये जीपी में होता है। आपको चेक करना है तो आप चेक भी कर सकते हो। कैसे चेक करेंगे, तो सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, हंड्रेड को टेन से डिवाइड करो तो क्या आ रहा है, टेन आ जाएगा। फिर थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से डिवाइड करो, थाउजेंड को अगर हमने हंड्रेड से डिवाइड करा तो ये दो जीरो कैंसिल हो गया, टेन आ जाएगा। तो आप देख लो रेशियो सेम आ रहा है, अगर रेशियो सेम आए तो वो सीरीज किसमें हो जाता है, जीपी में हो जाता है। तो बस अब जीपी का सम का फॉर्मूला लगा दो। जीपी के सम का फॉर्मूला क्या होता है, सम का फॉर्मूला होता है S N which is equal to A R raise to power N minus one upon R minus one, ठीक है। अब आप देखो इस वाले सीरीज का फर्स्ट टर्म क्या है, टेन है, कॉमन रेशियो आर क्या है, आर जो है, आर मतलब आर कैसे निकालते हो, तो सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, हंड्रेड को टेन से करोगे टेन हो जाएगा, ठीक है। और फिर N, total number of terms क्या है, एन, तो एन ही हो गया। अब अब बस यहाँ पर रिप्लेस कर दो, ठीक है, तो ये हो जाएगा ए, ए है टेन, तो ten R raise to power N, R है टेन, तो ten raise to power N minus one upon ten minus one plus इसका क्या होगा, तो आप देखो ना ये कितने टाइम्स आ रहे हैं, एन टाइम्स ना, तो ये हो जाएगा एन इंटू माइनस वन। कैसे भैया, ये वाला थोड़ा दिक्कत होता है समझने में, कोई नहीं समझा, आपको बताते हैं। अब देखो पहला अगर हम यहाँ पे देखें तो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया हो कि एस एन का फॉर्मूला होता है एन ए, कब, जब आर जो आर इक्वल टू वन हो, तो एस एन का फॉर्मूला एन ए होता है। आई होप आपको याद होगा। तो आप देखो इन दोनों को डिवाइड करना वन बनेगा, इन दोनों को डिवाइड करो वन बनेगा। तो अगर कॉमन रेशियो वन है तो फॉर्म एस एन सम का फॉर्मूला होता है एन ए। एन ए का मतलब कि एन जो होता है वो कितने टाइम्स आ रहा है और ए, ए जो होता है ये वाला, जैसे यहाँ पे माइनस वन माइनस वन तो ए की जगह माइनस वन आया, टू टू रहता है तो टू आता, कुछ इस तरह से। तो आप ये फॉर्मूला लगा के कर सकते हो। और दूसरा भैया, और दूसरा मेथड ये होता है कि वो तो ऑब्वियस सी बात होती है कि अगर ऐसा कहीं लिखा हुआ three plus three plus three plus three plus up to two N times, अगर ये टू एन टाइम्स है तो हम इसको लिख सकते हैं जितनी टाइम्स है उसको लिखो टू एन और जो नंबर है उसको मल्टीप्लाई कर दो इसके साथ थ्री, कुछ इस तरह से, ठीक है। इस चीज़ को आप समझ ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर आपके पास ऐसा रहे three plus three plus three plus three plus three plus, तो इस चीज़ को आप कैसे कैलकुलेट करते हो। एक तो तरीका होता है कि आप इन तीनों को ऐड करो, मतलब ऐड करो three plus three six, six plus three nine, nine plus three twelve और थ्री प्लस थ्री फिफ्टी। और एक तरीका होता है ये कितने टाइम्स आ रहा है भैया, पाँच, पाँच बार आया तो पाँच इंटू तीन कर दो पंद्रह, ऐसे भी कर सकते, ऐसे भी हम करते हैं। तो वही तो हमने करा, ये एन टाइम्स आ रहा था और क्या आ रहा था एन टाइम माइनस वन, तो एन इंटू माइनस वन, ठीक है, ठीक है भैया। सेवन अपॉन नाइन ये हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा ten raise to power N minus one और टेन माइनस वन नाइन, और ये हो जाएगा माइनस एन। और आपको सॉल्व करना है कर लो, थोड़ा सा एलसीएम ले लो, तो सेवन अपॉन नाइन इसको इधर शिफ्ट करोगे, इसको इधर, तो ये वन इधर आएगा तो कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, जो है वही रह जाएगा, और अंदर आप मल्टीप्लाई शिफ्ट कर लो तो ये हो जाएगा ten raise to power N into में टेन, तो ये हो जाएगा ten raise to power N plus one. अब देखो इसकी पावर वन है और यहाँ पे एन है, तो इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो when bases are same power are added N plus one, इस टेन को इधर करोगे तो माइनस टेन और ये नाइन इधर जाएगा तो माइनस नाइन एन और अपॉन में nine, nine into one nine.
Nine into nine eighty one, तो ये हो जाएगा सेवन अपॉन में एटी वन, ये हो जाएगा ten raise to power n plus one minus nine n, और ये हो जाएगा माइनस टेन, ठीक है, ये हो जाएगा। तो ये हो गया ऐसे। अब देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट है nine plus nine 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 plus में nine hundred ninety nine up to so on n term. आपको इस सीरीज का सम निकालना है। तो आप देखो, आप क्या कर सकते हो ना, इसको साइड में नोट करके लिख सकते हो कि अगर कभी भी ऐसा सीरीज रहे तो क्या करना होता है, कुछ भी नहीं करना होता। हम्म, क्या कुछ भी तो नहीं, मतलब कुछ करना होता है। क्या करते हैं कि ऐसा वाला सीरीज बना कर में कन्वर्ट कर लेते हैं। अगर हमें कभी भी ऐसा वाला सीरीज दिखे, आप ध्यान से देखो, ऐसा ही दिखे तभी कर पाएंगे, ठीक है, वरना फिर हर सीरीज के लिए अलग-अलग मेथड होता है। फिलहाल हमें उतने डीप में नहीं जाना है, तो जो यहाँ पे आ रहा है वही करेंगे, ठीक है। तो आप नोट करके लिख लेना कि जब भी ऐसा ट-, ऐस, इस टाइप का सीरीज आएगा तो हमें ऐसे सॉल्व करना है अपनी लैंग्वेज में, ठीक है। तो हमारा, आप इसको ऐसे ले लो, nine plus ninety nine plus nine hundred ninety nine up to so on n terms. तो आप चेक कर लो, देख लो ये, ये जो सीरीज है ना, ये ना तो जीपी में है और ना ही एपी में है। कैसे चेक करना है, तो बस एपी के लिए रेशियो निकालो, सॉरी रेशियो बोल रहा, एपी के लिए डिफरेंस करो, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करो, 99 को माइनस करोगे 9 से 90, इन दोनों को माइनस करो, 999 को माइनस करोगे 99 से, ये हो जाएगा 990। आप देखो रेशियो तो सेम नहीं है तो एपी में नहीं हो पाएगा। इसी तरह से आप जीपी में चेक करके देखो, इन दोनों को सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, देखो 999 को 9 से डिवाइड करोगे ये हो जाएगा 11। फिर इसी तरह से third term that is 999 को आप 99 से डिवाइड करोगे ये हो जाएगा 111 अपॉन में 11, 11 से हमने कैंसिल कर लिया, ठीक है। वो 11 से भी कैसे कैंसिल होगा, मैं अभी ना वहाँ पे भी पीछे भी मैंने गलत बोल दिया था ना, ये 11 से नहीं कैंसिल, लेकिन 9 से तो कैंसिल होगा ना। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक बोला था मैंने उस वक्त भी, 11 से कैंसिल नहीं होगा, 9 से कैंसिल होगा, ठीक है। तो आप देख रहे हो रेशियो भी सेम नहीं आ रहा है, तो जीपी में भी नहीं है, तब तो दिक्कत हो गई भैया, ना तो एपी में है ना तो जीपी में। लेकिन हमें तो सिर्फ दो ही सीरीज का सम का पता था। अगर एक वैसा सीरीज जो कि एपी में हो उसका सम कर सकते थे, और एक वैसा सीरीज जो कि जीपी में हो उसका सम कर सकते थे। सीरीज और सीक्वेंस में दोनों में अंतर होता है, सीक्वेंस में कॉमा आता है और सीरीज में प्लस आता है, ठीक है। इस बात का हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो जब भी सम आए तो इसको सीरीज कहते हैं, ठीक है।
और अगर सिर्फ ऐसा लिखा होता ना नाइन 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 ऐसा, तो ये होता है हमारा सीक्वेंस, ठीक है। और इसी वाले सीक्वेंस में अगर आप बीच में प्लस प्लस लगा दो तो वो सीरीज बन जाता है। तो हम हमारे पास तो दो ही फॉर्मूले थे, एक तो जीपी के लिए और एक तो एपी के लिए सम का। ये तो नया सीरीज आ गया, इसके लिए कैसे करेंगे? तो जब भी ऐसा आ जाए तो पक्का है कि हम इन पक्का है कि इसको इन दोनों में कन्वर्ट करेंगे, इन दोनों में से किसी एक में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो एपी में ना कन्वर्ट करना इतना आसान होता नहीं है, ठीक है। तो इस बात का भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जब भी हम ट्रांसफॉर्म करते हैं ना तो बहुत कम सीरीज, मतलब लगभग हमें ना, हम जो पढ़ते हैं उसमें कभी भी ऐसा कोई सीरीज नहीं आता जो मतलब जिसको एक्स्ट्रा मतलब एक्स बहुत दिमाग लगा के उसको एपी में कन्वर्ट कर सके, ऐसा नहीं आता। मतलब जैसे देखो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है ना, थोड़ा सा देख के तो पता ही नहीं चलेगा कि जीपी में कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है। मतलब देख के तो पता नहीं ना लग रहा है कि एपी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जब भी नहीं पता लग रहा है ना एपी में नहीं पता लग रहा है कि वो कन्वर्ट हो, जैसे आप देख के बता सकते हो ना भाई इसको एपी में बनाना बहुत मुश्किल है, तो जब भी एपी में मुश्किल है पक्का वो जीपी वाला है, ठीक है। तो अब इसको क्या करो, कुछ नहीं तो बहुत आसान है, नाइन को लिख दो टेन माइनस वन जैसे करते हैं, और नाइन्टी नाइन को लिखो हंड्रेड माइनस वन। अब देखो यहीं तक, यहाँ ही तो बनाते थे, ये वाला सीरीज तो बनाते थे, यहाँ तो ऑलरेडी बना हुआ था इसलिए नहीं बनाएंगे। और नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन को लिख दो thousand minus one plus up to so on n times. मतलब हम उस वक्त क्या मतलब अभी इस थोड़ा सा पहले मैं क्या कहना चाह रहा था कि अगर ना तो एपी में है ना तो जीपी में पक्का, मतलब नाइन्टी मतलब परसेंट में क्या ही बोले, मतलब ज़्यादातर जो है ना वो वाला जो सीक्वेंस होता है, मतलब वो वाला सीरीज जो होता है वो जीपी में कन्वर्टेबल होता है, ठीक है। तो आप हमेशा जीपी में बनाने की कोशिश किया करो, ठीक है, वो हमेशा सही हो जाएगा। जीपी में अगर आप बनाने की कोशिश करो हमेशा लगभग क्वेश्चन सही करके आओगे, ठीक है, और बन भी जाएगा। अब आप इन सारे को एक साथ में रख लो, ten plus hundred plus thousand और plus up to so on n term, ठीक है, एन टर्म। और यहाँ पे plus minus one minus one minus one minus one minus one minus one and so on n terms. अब बोलो भैया आपने आधे आधे बांट दिए, लेकिन अभी भी नंबर ऑफ टर्म्स यहाँ पे भी एन है, यहाँ पे भी एन है, कैसे? तो आप देखो ना, आप ऐसा समझ सकते हो, इसको हमने लिखा ना, इसको हमने लिखा, फिर इसको लिखा, तो एन टर्म्स को भी हमें लिखते हैं यहाँ पर, तो टोटल एन टर्म्स ही तो रहते। हमने एक टर्म को ब्रेक करके दो टर्म में कन्वर्ट कर लिया ना, तो टोटल टू एन टर्म्स हो गए, तो आधे इधर आधे उधर, ठीक है।
अब तो ये मैंने काफ़ी बार बताया, ये जो सीरीज है, ये जो सीरीज है वो क्या है, जीपी में है। आप चेक कर लेना, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो टेन आ जाएगा, इन दोनों को डिवाइड करो थाउजेंड को डिवाइड करोगे हंड्रेड से टेन आ जाएगा। तो आप देख रहे हो रेशियो सेम आ रहा है, इसलिए ये जो सीरीज है वो जीपी में है। और जीपी में सीरीज सम का फॉर्मूला क्या होता है, जीपी में सम का फॉर्मूला होता है यहाँ पे एस एन इक्वल टू होता है A into R raise to power N minus one upon में आर माइनस वन। ये होता है हमारा सम का फॉर्मूला किस केस में, जीपी में। अगर कोई सीक्वेंस जीपी में तो उस, मतलब कोई सीरीज अगर जीपी में है तो उस सीरीज का सम का फॉर्मूला ये होता है। ए क्या होता है, ए होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म क्या है टेन, आर कॉमन रेशियो होता है। कैसे निकालते हैं, तो सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, हंड्रेड को टेन से डिवाइड करोगे टेन आ जाएगा। और एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स, तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या एन ही है, रिप्लेस करो खत्म हो जाएगा। ए, ए है ten, R raise to power N, R है टेन तो ten raise to power N minus one upon में टेन माइनस वन प्लस ये हो जाएगा एन इंटू में माइनस वन। अब देखो ना ये कितने हैं, माइनस वन है, एन माइनस वन है तो इसको हम लिख सकते हैं ना एन इंटू माइनस वन। अब जैसे अगर ऐसा है two plus two plus two plus two, तो अगर हमें इसको सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे। अब देखो ये कितने टू है, फाइव, तो फाइव इंटू टू ऐसे, तो ये हो जाएगा ten, ten raise to power N minus one, ten minus one nine, और ये हो जाएगा माइनस एन। यहाँ पे आप एलसीएम ले लो, तो इसको इधर शिफ्ट करोगे तो यहाँ पे वन कर लो, तो इसको इधर, इसको इधर, तो ten into ten raise one को इधर लाओगे तो ten into ten raise to power N minus one, और इसको इधर तो माइनस एन, और अपॉन में क्या आ जाएगा nine into one nine. Multiply करो आप तो ये हो जाएगा टेन। अब देखो इसकी पावर वन है और इसकी पावर एन है, तो वे अब जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, when bases are same power are added, ten की पावर एन प्लस वन, ये हो जाएगा माइनस टेन और ये हो जाएगा माइनस नाइन एन अपॉन में नाइन, ये हो जाएगा one upon nine, ten raise to power N plus one minus nine N minus ten. ठीक है, तो ख़त्म हो गया। आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो अपना कोई सा भी सीरीज आ जाए जो कि एपी और जीपी दोनों में नहीं है ना, तो आप उसको जीपी में कन्वर्ट कर लो, आसान हो जाएगा चीज़ें। ठीक है,